सबसे पहले तो हम चाय पी लेते हैं अभी बज़े हैं सुबे के आठ लेकिन आसमान देखिए कितना सुन्दर लग रहा है आज मैं लेंच के लिए बनाऊंगी इस स्प्रिंग ओनियन का चने के आठा डालके बेसन पर मैं अभी इसको सिफ रेडी कर लूँगी प्रिपरेशन कर लूँगी और फिर लंज के टाइम पे दुफेर को उसको गरम गरम पार्लर पे जाके बनाऊंगी जैसे अब चानते ही हो के पार्लर पे मेरा चोटा सा कीचन भी है अंदर और उसमें गैस भी रखा है मैंने तो यह सबजी गरम गरमी अच्छी लगती है तो इसलिए मैं इसका सारा प्रिपरेशन कर लूँगी और सब रेडी करके लेके चली जाओंगी वहां पे सिफ उसको पाकाने का ही बाकी रहेगा तो गैस चली फट फट बना लेते हैं लंच przep ये मैं बणाऊंगी सब्जी में कांदा पेसन ऑनियंट को इस तरह से हमें काटना है तो ऑनियंट को इस तरह से अच्छे से दोलेंगे हम और कडा़ी में देल र granular ज़्वारियंगी और तेल में हम ड मसाले डाल के जीरा क्रेकल होता है अम आनियन को उसमें डाल देंगे अब इसमें डालेंगे हम कड़ी पत्ता और हरी मिर्ची थोड़ा सा हल्दी लालमेची पाउडर जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला लालमेची और डाल देती हूँ और फिर इसमें थोड़ा सा इमली भी डालेंगे हम अभी मैं थोड़ा नमक डाल दे इसमें अब नमक अपने अंदाज से डाल सकते क्योंकि चनी काटा भी पड़ेगा इसमें तो इस तरह से नमक डाल दिया और थोड़ा सा इमली डाल देती हूँ यह देखिए थोड़ा सा इमली तो खटा खटा पेशन बहुत अच्छा लगीगा इसमें थोड़ा सा इमली डाल दिया है इसमें अब यह थोड़ा सा पक जाए तो हम गैस बन करके इसको खाली कर लेंगे एक डब्बे में और उसी कड़ाई में हम चने काटा भी सेक लेंगे तो इस तरह से थोड़ा सा सौते होते ही अब हम इसको खाली कर लेंगे टिफिन बॉक्स में और इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे तो मेरा यह सबजी बनके रेडी है सिर्फ इससे अब मुझे इसको खाली करके इसको टिफिन में भरना है और इसी कड़ाई में मुझे बेसन को थोड़ा सा सेक लेना है तो बस गाईस इस कड़ाई में अब बेसन सेक लेती हूँ में थोड़ा और इसे भी टिफिन में ट्रांसफर कर लूँगी और फिर पालर पे पानी डालके उसको गरम गरम पका लूँगी टू मिनिट्स में बन जाएगा पालर में यह तो खाना खाते हो मैं और ममी अच्छे से गरमा गरम कांदा बेसन खा सकेंगे बेसन सिखने का स्मेल ना गाइज इतना मसत आता है ना पूछो मत इसे लग रहा है लड़ू के लिए हम जब चने काटा भूछते हैं उसी तरह से बहुत अच्छा रहा है प्रेंट से यह ना गरम गरम ही बहुत अच्छा लगता है इसलिए मैं इस तरह से रेडी करके लेके जा रही हूं क्योंकि रात को आके बनाने को कुछ टाइम नहीं रहता है तो बस मेरा और ममी का डेल कर रहा था कि आज कांदा बेसन खाए इसलिए मैं ये स्प्रिंग ओनियन वाला बेसन बना रही हूं बस भूच चुका है बेसन अब मैं इसको ट्रांसफर कर लेती हूं अपने टिफिन बॉक्स में तो यह सब एक साथ मैंने ट्रांसफर कर लिया है टिफिन में लंच बॉक्स में और अब पारलर पे जाके मैं इसमें सिर्फ पाली डालोंगी और पक अब आगे थोड़ा सा 2-3 मिनिट्स का काम बाग किये जो मैं पारलर पे जाके करूंगी Hey guys, good morning तब ही मैंने शावर ले लिया है और सुबह का काम आपने देखा ही मेरा फिनिश हो गया है उस बीच में मैंने कपड़े वाशिंग कर लिये और अब मैं थोड़ा सा रेड़ी हो जाऊंगी, बाल थोड़ा से सुखा लूँगी और जल्दी से भागूंगी पारलर पे तो I'm Indian YouTuber जोसना जैस्वाल और बस काम है के खतमी नहीं होता है देखे मैं कब से मौनी से उठके लगी हूँ काम करने के लिए अब मेरा नव बच गए हैं और अभी तक मैं निकलने की तयारी में नहीं हूँ कभी कभी न भगवान किसी किसी के नसीब में बहुत सारा काम लिख देता है अब मुझे घर पे भी सब कुछ करना पड़ता है और पारलर पे जाके भी सब कुछ करना पड़ता है ऐसे मैं रख सकती हूँ कोई helper लेकिन मैं नई रख रही हूँ मैं सोचती हूँ जहां से पैसा बचे महां से पैसा बचा लूँ क्योंकि मैं अधितिको रश्या में पड़ा रही थी तो सारा खर्चा उसका निकलना चाहिए और medical की study आप जानते ही हो कितनी महेंगी रहती है तो इसलिए मैं सारा काम खुदी करती हूँ बहुत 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 हेक्टिक हो जाता है और guys अभी जाते जाते मुझे petrol भी भरना है तो चलिए पहले पारलर के लिए रिक लेंगे क्योंकि mommy wait करती होगी तो बस दो मिनिट मैं फिर से मिलती हूँ आपको थोड़ा सा ready होने के ब बहुत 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 है तो guys बालो की जेट्टा मैंने निकाल ली है अब थोड़ा सा ready हो जाती हूँ तो बस काजल और रिप्स्टिक लगा लिया है मैंने और अब मैं निकलूंगी पारलर के लिए तो उससे पहले मैं petrol भराने जाऊंगी पेट्रोल भरवा भरवा के मैं परेशान हो गई हूँ हर तिसरे दिन मुझे पेट्रोल भराना पड़ता है मुझे सब लोग पुछते हैं कि पेट्रोल के rate बढ़ गए हैं तो मैंने बोला मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है मैं तो पहले भी 100 रुपीश कब भराती थी अब भी 100 रुपीश कब भराती हो इतना है कि पहले मैं smart petrol चार दिन चलता था अब पेट्रोल तिन दिन चलता है तो इस तरह से गाइस अब मैं निकल रही हूँ और सुब़े की भागम भाग तो कोई कम होती नहीं है शायद आप सभी की भी ऐसी भागबाग होती होगी कभी-कभी क्लाइंट को पूछती हूँ आप कितने बजे उठते हो कोई बोलता है चार बजे कोई बोलता है पांच बजे मुझसे नहीं उठा जाता है मैं रात को भी बहुत लेट हो गई थी कल तो मॉर्निंग में 6.30 को जय मुझे उठाते हैं पर मेरे से उठाई नहीं जाता है साथ तो बजी जाते हैं उठ्टे उठ्टे और फिर फिर थोड़ा सा मुबाईल यूटूब लेके बैट जाती हूँ देखती हूँ कितने सब्सक्राइबर हुए क्या कोई मैसेज है कुछ है तो उसमें मेरा टाइम चला जाता है और फिर लगती हूँ मैं काम पर तो हर रोज सोचती हूँ कि प्रेस वाले जो आते हैं भाईया जी उनके आने से पहले मेरा सारा काम हो जाए पर वो मैं एक भी दिन तीन मैने से चार मैने से यही सोच रही हूँ कि वो पौने आठ बजे तक आते हैं तो पौने आठ बजे तक मेरा काम हो जाना चाहिए जल्दी से पूरा निप्टारा क्योंकि मुझे प्रेस वाले भाईया जी का वेट करना पड़ता है वो कपड़े प्रेस के लिए लेके जाते हैं उसके बाद ही मैं मेरा आगे का काम कर सकती हूँ तो इसलिए मुझे तो गाईज इस तरह से मेरा मौनिंग रूटीन स्टार्ट हो जाता है और काम है कि खता मी नहीं होता है अब मैं भागती हूँ पार्लर पे नहीं तो बाते करती रूँगी आपसे तो लेट हो जाएगा और ममी भी वेट करती रहेगी ना वहाँ पे तो और ममी आती है ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है एक दिन ममी नहीं आई थी अभी बीची में मैं इतनी परेशान हो गई थी मतलब टाइम कैसे निकालो क्लाइंट तो आते रहते हैं लेकिन क्लाइंट की बात और हो जाती है क्लाइंट अपना काम करवाते हैं और चले जाते हैं पर ममी रहती है तो थोड़ा सा मुझे अच्छा पढ़ता है ममी के साथ बाते करती रहती हूँ और फिर थोड़ा ममी का काम भी थोड़ा रहता है न तो थोड़ी देर पार्लर पे आती है तो थोड़ा सा रौनक बन जाती है अच्छा लगता है तो ऐसे ही मेरी लाइफ चल रही है गाइस क्या करें ऐसे ही जीना है बस तो फ्रेंड्स चलिए पार्लर पे मिलते हैं मुझे यह मेरा ट्रेसिंग टेबल अरेंज करना है बस टाइम ही नहीं मिल रहा है इस मैं इसको अरेंज करूंगी अच्छे से क्योंकि सारा सामान मुझे अच्छे से मिलने रहा है तो मैं इसको अरेंज करूंगी और फिर मैं आपको बताऊंगी कि मैंने कैसे मेरा ट्रेसिंग अरेंज किया है तो गाइस भागम भागी करके मैं पहुंच गई हूं पादलर पे और क्या हुआ सिगनल पे आज अभी तक मुझे न सिगनल समझ में नहीं आता है सच बोलू तो मैं फटाफट सब लोग जाते हैं उनके पीछे में निकल पड़ती हूं तो मुझे बहुत पेट्रोल भराना था तीन दिन से कंटिर्यू पेट्रोल नहीं भरा पाए रही थी तो मैं निकली फटाफट और लास्ट में थी मैं और वो लाइन पूरी जहा रही थी और दूसरी लाइन स्टार्ट होने वाली थी और अच्छानक एकदम से गाड़ी एसे एकदम आगई मै कुम्ति थी और मैंने इतनी फास्ट गाड़ी मारी और अच्छा होन ब्रेक मारा बाद में आगे जाके सोचा मैने बापरे अपनी लाइफ बहुत किमती है इस तरह से इतनी घाई नहीं कारने कि घाई करते ही रहे जाएंगे फूरा फिर बाद में आते वक्त तो पेट्रोल भरा के आते वक्त साइड में खड़ी हो गई एकदम से और आराम से सब के पीछे-पीछे निकली तो फ्रेंड्स आप लोग भी इस तरह से मत कीजिए आज मुझे एकदम से बहुत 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 घबरा गई थी मैं कि अच्छानक यह क्या हो गया मेरा दिमाख में सिर्फ यही चल रहा था लेट हो गया है और मैं पेट्रोल भराने जल्दी से पहुंच जा तो मैं सारी गाड तो इस तरह से आप भी अपना पूरी तरह ध्यान रखिए क्योंकि अपना लाइक बहुत किमती है तो अब मैं पार्लर पे आ गई हूं कल का पार्लर पे बहुत सारा मेस पड़ा है तो वो सब मैं करूंगी तीन दिन से पेट्रोल नहीं भरवा पा रही थी सुबह भराओंग अब मैं पार्लर का पूरा सब अरेंजमेंट कर देती हूं तो चलिए गाइस मिलते हैं फिर थोड़ी देड में अब को तुझे केश झाल कफो खुदि शाई हैं तो खैलें अपस्तरो तक के लियाए थी तो ऑंपको जह स्करो के जुठ cafक्षा अबेला खालbury सुप में देजिए देजिए टो रिपटारा हुआ है मेरा इस बीच में मैंने वो मश्रूम कट काटे और थोड़ा बहुत काम किया और कल का बहुत कल रिबॉंडिंग किया था एक लाइन का तो रिबॉंडिंग का बहुत सब पसारा पड़ा हुआ था तो वो सब साफ सपाई करके अभी मैं बैठी हूँ अब बज़े हैं साड़े बारा दुफेर के और अब मैं बनाओंगी ओकांदा बैसन बना के तो लाई हूँ सिव उसको गरम खड़ाई में थोड़ा सा पानी डालके उसको पका लेने का है और फिर हम लोग करेंगे लंज में और मम्मी और मम्मी भी यहां बैठे हैं महा देख रह क्या कि और महाँ पेर के शांब है तो फॉर्ड करना भी जरूरी डिर्यता है शॉरा दिन खड़े खड़े न्यश्गे बैठना भी जरूरी रेता है जमीन पे तो पावो थोड़े से फॉड़े होते हैं महीटे हैरा चाल तो हम लोग पूरी अच्छल थे लिल्चा हॉं overhe qui Prof तो नीचे बैठने का तो सवाल ही नहीं आता है तो मैं थोड़ी देर न दुपेर के टाइम पर रोज इस तरह से मेरे स्टूडन्ट आते है न तो ये विजिटिंग रूम में मैं बैठ जाती हूँ नीचे तो आज स्टूडन्ट आने वाले नहीं है पर फिर भी थोड़ा सा ठक गई हूँ तो नीचे बैठी हूँ और फ्रेंट्स बस चल रहा है ऐसे ही तो हम लोग लंच करेंगे और मैंने बाल अपने सुखा रही हूँ खोल दिये हैं आज हैर वोश किये थे तो थोड़े से बाल सुख जाए तो फिर उसको में टाय कर लूँगी तो गाइस यह है मेरा पालर पे छोटा सा कीचन मैंने कडाई रख दिया है और अब मैं वो कांदा बेशन पानी डाल के दो मिनिट में पका लूँगी और हम लोग फिर खाना खा लेंगे थोड़ी देर के लिए इसको मैं अब ढग देती हूँ तो यह पक्के रेडी हो जाएगा यह सबजी पक्के अब रेडी हो गई है तो गाइस चलिए लांच रेडी है आप सब भी आईए मेरे साथ खाना खाने को यह दिखने में जितना सुन्दर लग रहा है खाने में नहीं टेस्टी लगता है तो गाइस अभी लैंच हो गया है और मैं कुछ देर के लिए लाइव कई थी अभी और लाइव सक्सेस्पुल हुआ है तो अब मैं लाइव आया करूंगी इसी तरह से तो गाइस लैंच खा लिया है और आप थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं तो थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद मैं एविनिंग में आपको मिलती हूं अगेल, ओके? मैं बहुत दिनों से सोच रही थी मैं लाइव जाओं, लाइव जाओं आज फाइनली मैंने लाइव जाए गई अभी बचे हैं शाम के पॉनेच है और मैं मेरे लिए और ममी के लिए चाया बना रही हूं उस बीच में मैंने एक और छोटे बच्चु का हैर कट किया है अभी पार्लर में और छोटोर पुटोर थोड़े बहुत आइवरोज का काम चल रहा था तो थोड़ा सा प्री हूई हो तो पार्लर पे चाय बना रही हूं दिन पर पार्लर में रहते हैं तो बहार से चाय मंगा के पीने की बजाए मैंने उसी तर से पहले से अरेंजमेंट कर लिया था कि मैं पार्लर में सुबह से हैं चलिए चाई का मज़ा लेते हैं आप टाइम लेता है न तो गाइज इस तरह से चाई पीने की बात ही कुछ और होती है बारिश पढ़ती है तभी भी चाई पीने की मज़़ा कुछ और ही आती है तो फ्रेंड्स रात हो गई है और बच गए है साड़े ग्यारा और मैं आ गई थी पार्लर से दस साड़े दस बचे तक पर फिर मेरा कुछ मूड़ी नहीं किया और अब जाके मेरा सब काम निपटा है तो मैं अब सोने की तयारी कर रही हूं तो आज का ये व्लोग में यहीं पैंड कर रही हूं और मिलते हैं कल नए व्लोग में अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा मश्रूम कट बाल में ने काटे वो कैसे लगे आपको मुझे कमेंट्स करके जरूर से बताईएगा और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा तो चलिए मिलते हैं कल के नए व्लोग में